जय जोहर संगवारी हो, आप जम्मु जल्लम और YouTube चैनल में आप जम्मु जन के स्वागत है संगवारी हो, अभी मैं जात हूँ, खाद डालेला, खाद में बांच चुके हों मुर्म हाकाल में एकरबाद मैं अब िखेड जाहूँ छाट शी शंगवारी हूँ अभी दिखा हूँ में खेट लख मत और खाट डाले थे हो पिसे ट्यप में डाले वैनि भक बने रहा ओं उन्यास बने रहा हूँ दवाई डाला थे अपन खेत में यह वाला जो प्लाट है एकरे हरे बहुत अच्छा दहान है का का दहान लगा है शाचा कनक सरना लगा है अव धनी लगा है अव यह भी लगा है इसका 84-33 धनी हरे ना धनी बायर कमपनी के अवे अरे टिंकु चाचा अब देख रहा है अब यह दोई शिदादरी से अब पूरा दोगा ना फोर सभारी अब संग्वारी हो मैं पहुंच गया हूँ अभी खेत पहुंच गया हूँ अभी खाद ला पकड़ हूँ कर बद जाहूँ अभी मुला यह जो दीखा थे आगे खेत वह अलहरे मुर्गेत अभी नजारा देख लो पूरा संग्वारी हो अब चला थन खेत हम बना पूरा उठाक ले जात हुमेह कर बाद छीतना है अच्छत दर्वाज लगे है गाय वगर है कुछ भी मताय करके अब आगे दिखा थे संग्वारी हो यह धान निकल गहे दिखा थे अवे वाला धान हाँ यह सरना धाने अवे हरहुना धाने यह दबंग पच्पन करके हरे सिगनेट कमपनिंग धाने धान पूरा निकल गहे हम लजाना है आगे इमें यूरिया और पोटास दोनों मिला के डाला थो एकर बाद अब खाड लई बंध हो जही अब खाड नहीं डालना है मुला संगवारी हो धान हाँ भी निकलने वाला है लास्टी स्टेज में है और जतना भी हरहुना धान है वो मन सब निकल गहे पकेक चालू हो गहे और जो सरना है जो 140-145 दिन के धान है वो अभी पोट्रात है मतलब पूरा धान हाँ को लिया गहे वो ट्रायक चालू हो गहे है वो भी जल्द निकल जही ओकर बाद निकले बाद पकत में लगभग अभी ओधान में एक महिना टाइम है अब ये जो निकल गहे पक ये वो हब 15 दिन में कटेक लिख हो जही हमर तरफ संगवारी हो ये जो नया बीमारी है जो 2-3 साल में आया है माइट करके वो लग एक चालू हो गए है और उस जबसे ज़्यादा हरूना धानला नुकसान कर थे दिखा थो में है एज जो भूरा माऊं हो थे ऑकर से भी बहुत खत्रा हरे गवारी हो ये दिखा थे माइट करके खेत में बहुत दिखा थे एस सीधा धानला बदरा कर दे अब पक नहीं पाए हां पुरा लाल हो जाथे हां दिखा थे आप मल्ला बद्र हो जाथे किसान के मेहना तेकदम बरबाद एकर कुछ भी दवई डाल थे तो एक अच्छा से उपचार नहीं है कहे जाये तो दवई मन काम नहीं करें ये थोड़ा थोड़ा दानाश चालू होके उड़ा लाप बदरक कर दे थे एक इसान मन के बहुत गंबीर समस्या है बहुत अच्छा धान है लेकिन माइट लदेखा थोए दे इल मकडी बोल थे हमर तरफ माइट के बिमारी बोल थे कुछ भी दवई डाल बे तो असर नहीं कर होगे तो एक अपन मने से मारते कहे जाए तो एक अरदवाई निकलेगे हैं लेकिन उतना अच्छा सहीं से उपचार नहीं है संगवारी हो बता हूँ आप मन के तरफ भी ऐसे बीमारी लग थे कि नहीं लगे ओला संगवारी हो हमर तरफ जो माइट के बीमारी है ओकरबर मजिस्टर और प्रोपोजवाईट के उप्योग करे जा थे मजिस्टर जो दवाई है और डूपांट कमपनी के हरे और बायर के ओबिरान भी डाला थे लेकिनों में कुछ हद तक ही कंट्रोल है पूरा हंड़ेट परसंट कंट्रोल नहीं है तंगवारी हो मुर्खेत में पहुंच गया हो शर्ना दान लगे है दिखा थे आप मल्ला यही में डालना है मूला यह डबल फसल है में बोर वाला है रवी फसल भी बोथने में संगवारी हो यह हरे हमार खेत लंबा यह पूरा एकी खेत रही से तो बीच लगा हमन खड़े हन पानी कावर की सब दाहर बड़े मतलब अच्छस रहा है यह वाला है यह लंबा से है यह दो अकड के खेत हरे एक की ठोक रही से इला दो ही संबाड देहन जिकर से पानी दोनों तरफ अच्छा से रथे अब यह में मुला खाट डालना है तो देखत रहा हो संबारी हो मैं खाट डालतुं तो धमेला अगर अच्छनी डालों मैं हाँ यह बोरी कुप्योग कर तो फिल्बान देहों जोली टाइप के बना देहों जोला टाइप के यह में हाथ में ऐसे फसाल ले इत्ते अच्छा है बहुंद अच्छा सहलियात तो बन थे अब इमस्छ यह में ख़ता डाल ले पकड़ ले और बात चिताई कर ले यह में जो हमना जो टूकना है धमेला है एकर रूपयोग करता नो में थोड़ा समात रहाते खाथ फीर आगे चले जाता आगे चले जाता तो खतम हो जथे फिर वापास आल लग जथे तो भूल जथा अगर हमन पात तो चोरा वह डर रहते तो तो यह ला धर्मेन, तो राम से खें थे, बहुत बढ़े हैं, तो वहां से जा के राम से आशकत हैं, संगवारी हो इमें में पूरा नहीं डालों काबर इमें डल गए खाद हो अभरा भरा भिंगे जो धान कमजोर है जहाँ जहाँ कमजोर है ओतनी बस में डाल हूँ तो संग्वारी हो अब डल्थन खाड डलेला धान के बार ठीक है ज्यादा भी नहीं रहना चाहिए धान कावर की अभी मौसन खराब हो थे बीच बीच में तो सोज़ते ये हरे खाद हरे है ये हरे बोर संग्वारी हो खाची पई काम पूरा होगे अब मुला जाना है घार पूरा दोनुम छिद्धे हो में हाँ सब अपन अपन काम में नितला थे अब चलना है मुला जात हो में हाँ अभी मुला जात हो जात है